भी चैनल, ख़ास तौर पे जो बहुत ज़्यादा चैनल चर्चित हो गए थे विभिन्न कार्यक्रमों को दिखाने के लिए, उन्होंने हाथ खींचा है एकदम और एकदम बदलाव आया है। जितने भी नए अगले नए एपिसोड बने, नई टेलीफिल्में बनी, नई फीचर फिल्में बनी, उनके अंदर फिर से एक बार हमारे संस्कारों को, हमारी संस्कृति को ध्यान में रखते हुए कंटेंट जो है वो थोड़ा पहले से ज़्यादा सोबर हो गया है।
सर, अभी जो यंग जनरेशन है फिल्म इंडस्ट्री की, क्योंकि आप कॉलेज चला रहे हैं और यहाँ से भी एक जनरेशन हर साल निकलती है, फिल्म इंडस्ट्री में जाती है, अपना रोल देती है। यंग मेकर्स को, यंग फिल्म मेकर्स को, डायरेक्टर्स को, राइटर्स को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, किसी भी मकाम पर पहुंचना आसान नहीं होता, लेकिन मैं साथ में ये भी कहता हूं कि किसी भी मकाम को, किसी भी ऊंचाइयों को छूना नामुमकिन नहीं होता। तो अगर आप सिंसियर हैं, डेडिकेटेड हैं, पंक्चुअल हैं, रेगुलर हैं, आप में अगर उम्मीद है, जिज्ञासा है, आगे बढ़ने का जोश है और मेहनत करने के लक्षण हैं, तो आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। ये मेरा मानना है। इस संस्थान ने देश को सबसे ज़्यादा सेलिब्रिटी दिए हैं, कोई भी फील्ड रहा हो, फिल्म का, टीवी का, मीडिया का, फैशन का, जितने भी रहे हों, जहाँ से जो उसने पढ़ा उसने नाम कमाया है, इज्जत कमाई है, पैसा कमाया है। और मैं इस पीढ़ी को तहे दिल से मुबारकबाद देता हूँ, क्योंकि इनके अंदर जो नया उत्साह है सीखने का, जिज्ञासा जो है आगे बढ़ने की, वो कायम रहनी चाहिए। और अगर सिर्फ फीचर फिल्मों की बात की जाए तो फीचर फिल्मों में बहुत कड़ी मेहनत की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा समय की ज़रूरत है। और एक पुरानी कहावत है कि Rome was never built in a day. Rome जो है वो एक दिन में तैयार नहीं हुआ था, उसे बनने में कई साल लगे थे। तो इसी तरीके से पेशेंस रखिए, कामयाबी ज़रूर मिलती है उन लोगों को जिनकी मेहनत में सच्चाई होती है।
एक चीज़ और, जैसे पिछले दिनों जो कंटेंट सिनेमा में भी जो आ रहे हैं, कहीं ना कहीं उसमें जो राइटर वाला जो पार्ट है, समाज से जुड़ाव का कहीं ना कहीं अभाव नज़र आता है फिल्मों में, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, फिल्मों में बदलाव आना चाहिए, ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ और आम जनता भी चाहती है। और पहले अपनी विचारधारा को सामने व्यक्त किया करता था राइटर, उसकी, क्योंकि राइटर जो लिखता है वो उसका अपना ज़िंदगी का तजुर्बा, उसकी अपनी पढ़ाई लिखाई, उसके ज़िंदगी के अपने हादसे, किस्से, वाक़यात, वो सब जुड़ जाते हैं। और फिर उसके बाद जब वो कहानी तैयार हो जाती है, स्क्रिप्ट तैयार हो जाती है और जब डायरेक्टर के हाथ में आती है तो डायरेक्टर उसको फिर बदलता है थोड़ा सा, उसमें उसकी ज़िंदगी के जो तजुर्बे होते हैं या उसकी अपनी भावनाएं होती हैं वो भी उसके साथ जुड़ती हैं।
ये बहुत अच्छा चलता रहा, कई साल हो गए फ़िल्में देखते हुए। और जब आम जनता ने ये कहना शुरू कर दिया कि फ़िल्मों में एक सापन नज़र आना शुरू हो गया है, लव स्टोरी है तो लव स्टोरी चली जा रही हैं, अगर मतलब ऐसे एक उदाहरण दे रहा हूँ मैं, तो कुछ राइटर्स के दिमाग में आया और उन्होंने जो आपने बात कही, उन्होंने न्यूज़पेपर की खबरों से, इन खबरों से फिल्म का कंटेंट जो उठा लिया कि एक केस चल रहा है, उसके बारे में आपने पढ़ा, उसको सारी दुनिया पढ़ रही है, लोग जानना चाहते हैं कि उसके अंदर क्या हुआ। और हो ये भी हो सकता है कि आपने बहुत सारा पेपर पढ़ा और बहुत सारे पेपर नहीं पढ़े तो आपको कहानी पूरी याद नहीं है। तो ये काम उस राइटर का है जिसने उस पर रिसर्च की, स्टडी की, मटेरियल इकट्ठा किया, उन तमाम ओरिजिनल कैरेक्टर्स को स्टडी किया और भेष बदल कर कहानी का रूप अलग करके उसको एक दफ़ा फिर से आम जनता के सामने डाल दिया। भले नाम अलग थे, भले सिचुएशन अलग थी, लेकिन कहीं ना कहीं कहानी का कंटेंट जो मूल तत्व था वो वही पुरानी कहानी थी जो अखबार से उठाई गई थी। और उससे क्या हुआ कि अचानक लोगों को नए सब्जेक्ट मिलने शुरू हो गए। हिंदी सिनेमा खास तौर के ऊपर एक नई सीरीज़ शुरू हो गई, एक के बाद ऐसी एक फिल्में आनी शुरू हो गई जिनके कंटेंट बड़े ज़बरदस्त थे, किसी ने आज तक ऐसी कहानियाँ देखी नहीं थी। और हिंदी सिनेमा जो है और बाकी सिनेमा भी जो है वो अच्छा सर्वाइव करता चला गया। और यही चाहिए, क्योंकि आज भी जब सिनेमा खुले हैं पेंडेमिक के बाद, लोगों की अपेक्षा भी यही है कि कुछ ऐसा कंटेंट आना चाहिए जो हमने पहले ना देखा हो।
सर ये आ, हमारी फिल्म इंडस्ट्री के ऊपर एक ब्लेम लगता है बहुत लंबे समय से, आपको ही पता होगा। हमारी फिल्में साउथ की फिल्मों के कंटेंट्स को कॉपी करती है, इस पर क्या कहेंगे आप?
नहीं, यहाँ मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ, उनको भी कॉपी करती है, ये शब्द ठीक था, क्योंकि आ, आ, अगर 10% फिल्में मान लीजिए, देखिए तकरीबन 2000 फिल्में हैं और मान लीजिए 600 फिल्में हिंदी में बनी हैं, और साउथ के अंदर यानी कि मलयालम है, तेलुगु है, उसके बाद आपका जिनमें सबसे ज़्यादा फिल्मों का निर्माण हो रहा है, और बाकी बहुत सारे इस वक्त 28 प्रदेश की भाषाओं में 28 किस्म की फिल्मों का निर्माण हो रहा है, आप ये समझ के चलिए। और अगर किसी प्रोड्यूसर ने हिंदी फिल्म के लिए किसी साउथ इंडियन लैंग्वेज को ट्रांसलेट करके उसके राइट्स खरीद के अगर उसको ले लिया है तो उसमें कोई गुनाह नहीं है। अगर ऑफिशियली एमओयू साइन हुआ है, आपकी पेमेंट प्रोड्यूसर को जा चुकी है, आपके पास उसका रिटर्न में कंसेंट है, तो मैं समझता हूँ कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि ये एक चर्चित फार्मूला आपके पास मिल चुका है। एक फिल्म किसी एक भाषा में चर्चित हो चुकी है, वो भी हमारी हिंदुस्तान की भाषा है भाई।
आप ये देखिए, हमें तो गर्व होना चाहिए कि हमारी एक भाषा में फिल्म सुपरहिट होती है और हम उसको दूसरी भाषाओं में भी बनाना चाहते हैं। इससे बढ़िया और कल्चर इंटीग्रेशन देश के अंदर और क्या हो सकता है।
सर एक चीज़ और, आज पिछले कुछ महीनों में, कुछ सालों में ऐसा नज़र आ रहा है कि बॉम्बे के अंदर फिल्म बनाना थोड़ा सा कठिन हो गया है, बल्कि दिल्ली है, यूपी है, बाकी जगहों पर थोड़ा आसान हो रहा है।
नहीं, देखिए, शायद ये इन्फॉर्मेशन लोगों को अब मिली है। कभी भी एक फिल्म किसी एक सिटी के अंदर नहीं बनती है। अगर आप 30 साल पहले चले जाएंगे तो मैं समझ सकता हूं कि बहुत सारी फिल्में स्टूडियो के अंदर बनती थी, एक्टर्स और स्टार जो हैं वो बम्बई में अवेलेबल होते थे और स्टूडियो के अंदर सेट लगाकर बहुत सारी फीचर फिल्में स्टूडियो के अंदर ही ख़त्म कर ली जाती थी और जो थोड़ा बहुत हिस्सा बचा होता था वो आसपास जाकर या कभी कभार फ़ौरन जाकर या किसी दूसरे देश के हिस्से में जाकर शूट कर ली जाती थी। अब ये मत भूलिए कि बम्बई तकरीबन तकरीबन बम्बई का हर कोना किसी ना किसी फिल्म में दिखाया जा चुका है। लोगों का जी भर चुका है बम्बई की लोकेशंस को देखकर। तो भले ही फिल्म प्रोडक्शन कंपनी बम्बई में स्थापित है, एक्टर्स बम्बई में स्थापित हैं, लेकिन होता क्या है कि दर्शकों को लुभाने, क्योंकि हमारा काम क्या है एंटरटेनमेंट, उन्हें लुभाने के लिए हमें अब बम्बई से बाहर ले जाना ही पड़ेगा। तो कोई कोई मजबूरी नहीं थी, लेकिन कंटेंट को अच्छा करने के लिए, उज्जवल और उजागर दिखाने के लिए आप फ़ौरन जा रहे हैं, अलग अलग मुल्कों में अलग अलग लोकेशन ढूंढ रहे हैं। हिंदुस्तान में इतनी खूबसूरत लोकेशंस हैं और प्रधानमंत्री ने खुद कहा है कि भाई आप जो पर्यटन है, जो टूरिज़्म है, उसको पहले इंडिया को तो प्रमोट करिए, इंडिया तो देख लीजिए, फिर बाहर भी चले जाना, कौन मना कर रहा है।
कोई मना नहीं कर
तो उससे एक जागृति आई है। और ख़ासतौर पे इस पेंडेमिक के बाद आप देखिए, आज सुबह मैं पता कर रहा था, कोई एक फ़्लाइट खाली नहीं है किसी भी एक डेस्टिनेशन के लिए। मैं खुद अभी लद्दाख होके आया हूँ और लद्दाख के लोगों की जो हंसी है वो चेहरा अटका हुआ है खुशी के मारे। वो कहते हैं इतना टूरिज़्म हो गया है, इतने लोग आ गए हैं पेंडेमिक के बाद, हमसे संभाले नहीं जा रहे। एक कमरा होटल का खाली नहीं है। शिमला में, मसूरी में, नैनीताल में, लद्दाख में, ऊटी में, कहीं ही कोई एक कमरा खाली नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि लोग अपने शहर से जब ऊब जाते हैं तो वो दूसरे शहर की तरफ भागते हैं, दौड़ते हैं, कुछ नए नज़ारे देखना चाहते हैं। यही हाल फिल्मों का है और इसलिए फिल्में जो हैं देश के अलग अलग कोने में शूट हो रही हैं। और इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये हो गया कि हमारे पास इतनी लोकेशन है देश के अंदर, 28 प्रदेश और 9 यूनियन टेरिटरी है। भाई आप कहीं चले जाइए, आप हैरान होंगे कि पूरे देश भर के अंदर अब शूटिंग होती है, जो सिर्फ पहले बम्बई, दिल्ली, कलकत्ता या मद्रास में हुआ करती थी, फिर हैदराबाद जुड़ा, अब पूरा मुल्क जुड़ चुका है। ये देश ऐसी फिल्मों को निखार के लाएगा जिसका अंदाज़ा अभी लोगों को हो ही नहीं सकता। हम तो नंबर वन हैं ही, अभी इससे ऊपर निकल जाएंगे। और आज मेरे पास कम से कम 60 मुल्कों की सरकारों की इंटरेक्शन हो चुकी है, जो चाहते हैं कि हिंदी फिल्मों को उनके मुल्क के अंदर शूट किया जाए, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर एक दफ़ा हिंदुस्तानी फिल्म उनके मुल्क में अगर शूट हो गई तो उसके लाखों और करोड़ों दर्शक होते हैं और जो उनका टूरिज़्म है वो दस गुना बढ़ जाता है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने बहुत सारी बातों पर रोशनी डाली जो कि आज कई सारे लोगों को उस बारे में जानकारी भी नहीं है, और मैं और मेरी टीम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं सर। और बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना कीमती समय दिया। दोस्तों, आप देख रहे थे हमारा खास कार्यक्रम फिल्मी बात एक मुलाकात। मैं हूं कन्हैयालाल राठौर। देखते रहिए, जुड़े रहिए। धन्यवाद sir, thank you sir. Live news के लिए कुछ कहेंगे?
मुझे बड़ी खुशी है कि लाइव न्यूज़ पहले से भी बहुत ज़्यादा और खूबसूरत काम कर रहा है और आपके कार्यक्रम पहले से भी बहुत ज़्यादा अच्छे हो गए हैं और मैं लाइव न्यूज़ को तहे दिल से मुबारकबाद देता हूं और अपेक्षा करता हूं कि आप इसी तरीके से अच्छे अच्छे कार्यक्रम दिखाते रहेंगे और बहुत ही जल्द लाइव न्यूज़ जो है वो देश का एक चर्चित चैनल बन के सामने आएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने अपना कीमती समय दिया। देखते रहिए, जुड़े रहिए लाइव न्यूज़ दिल्ली।
अभी सब्सक्राइब करें हमारे चैनल live news दिल्ली को और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। Live news Delhi.